नमस्कार आप देखना शुरू कर चुके हैं नए तेवर और बिल्कुल नए अंदाज में एलार भारत बिहार में राजत के साथ जनता दल यूनाइटेड की सरकार थी जिसके मुख्या नीतीश कुमार ने आज राजभवन जाकर इस्तिफा दे दिया है लगातार भाजपा के साथ सरकार बनाने की अटकले तेज थी जिसे आज नीतीश कुमार ने साफ कर दिया इस्तिफा देने के बाद नीतीश कुमार ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि सभी लोगों के राय के बाद उन्होंने यह बड़ा फैसला लिया है और पुराने गटबंधन को तोड़ कर नया गटबंधन बनने के लिए तैयार है नीतीश कुमार ने कहा कि देड़ सा हम पूरे नए गट-बंधन में थे लेकिन जिस तरह से दावा किया जा रहा था कि उसके बाने लिया गया है। इस्तिफा देने के बाद नीतीश कुमार का आपको सुनाते हैं अधीक नीचल रहा था इसलिए थोड़ी प्री आप लोग तहम से बहुत कुछ रह थे हम बीच में बत कर दिये ने कुछ कुछ बोलना मैं तो वहीं सब दोगों की रहा आए अपने तो इसलिए आज हमने जिफानिया अभी तो समप्त कर दिया गया था तो यहां पर भी तो इधर आ करके ठीक नहीं लगी है अजिस तरह से लोगों का दावा हो रहा है जो इसना मिलत किया जाता था तो आज इसलिए आज इन लोगों ने दिया अलग हो गए अब आज अन्य पार्टियां एक साथ हो करके जो पहले थी वो अगर आज ही अगर तै करेगी तो आज उसके बारे में फैसला होगा ता आप जानीगा भी विट करीगा तो आप में सुना मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आज इस्तीफा दे दिया है तो साफ है इसके बाद बिहार में फिर से नई सरकार बनेगी खबर यहा है कि भारतिय जनता पार्टी के साथ नीतीश कुमार एंडिये में शामिल हो चुके हैं लिहाजा थोड़ा वक्त का इंतजार करना पड़ेगा लेकिन यह जरूर साफ है कि आज नीतीश कुमार ने राज़त के साथ गट बंधन तोर सरकार गिरा चुके हैं इस पर राजनीतिक माईने और आगे क्या कुछ होगा जाने के लिए देखते रहे एलार भारत अगर आप में हमारे चैनल एलार भारत को सब्सक्राइब नहीं किया है लाइक नहीं किया है तो जरूर कीजिए